हेलो बच्चों, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Diyash Kumar में फिर से एक बार स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम लोग ज्युसेपे मेत्सिनी के बारे में पढ़ेंगे। और ये हमारा जो आज का टॉपिक है यह क्लास टेंथ का इतिहास का पहला चैप्टर यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय का है। हम लोग यहाँ पर बात करेंगे ज्युसेपे मेत्सिनी कौन थे, इन्होंने क्या-क्या काम किया था, यानी ज्युसेपे मेत्सिनी के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और आपको एग्जाम में क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दिया जा सकता है, ज्युसेपे मेत्सिनी पर टिप्पणी लिखें, यानी आपको दिया जाएगा कि ज्युसेपे मेत्सिनी पर टिप्पणी लिखें। ठीक है, अब देखिए social_science हो या फिर साइंस हो या फिर हिंदी हो, यानी कोई भी सब्जेक्ट हो, जब भी आप आंसर लिखेंगे तो आप आंसर को हमेशा पॉइंट बनाकर लिखें। अगर आप आंसर को पॉइंट बनाकर लिखते हैं तो आपको मार्क्स अच्छे मिलेंगे। तो आप ये हमेशा याद रखिए कि आपको आंसर कैसे लिखना है, पॉइंट बनाकर लिखना है। तो चलिए हम लोग देखते हैं ज्युसेपे मेत्सिनी के बारे में हम लोग देखते हैं, यानी ज्युसेपे मेत्सिनी के बारे में यहाँ पर हम लोग टिप्पणी लिखेंगे। तो देखिए सबसे पहला पॉइंट, ज्युसेपे मेत्सिनी इटली के एक महान क्रांतिकारी थे। ज्युसेपे मेत्सिनी कौन थे? इटली के एक महान क्रांतिकारी थे। जिस प्रकार भारत के महान क्रांतिकारी भगत सिंह, सुभाष चंद्र बोस, चंद्रशेखर आजाद थे, उसी प्रकार इटली के महान क्रांतिकारी ज्युसेपे मेत्सिनी थे। मेत्सिनी का जन्म 1807 में जेनोवा में हुआ था। ज्युसेपे मेत्सिनी का जन्म 1807 में हुआ था और जेनोवा नामक स्थान में हुआ था। मेत्सिनी कार्बोनेरी के गुप्त संगठन का सदस्य था। इटली में एक कार्बोनेरी नामक गुप्त संगठन था और मेत्सिनी उसी कार्बोनेरी के गुप्त संगठन का सदस्य था। जब मेत्सिनी 24 वर्ष के थे तब लिगुरिया में एक लड़ाई हुआ था, जिसके कारण उन्हें इस संगठन से निकाल दिया गया। यानी जब मेत्सिनी का आयु क्या था, 24 साल था, यानी जब मेत्सिनी 24 वर्ष के थे तब लिगुरिया में एक लड़ाई हुआ था और उसी लड़ाई के कारण ज्युसेपे मेत्सिनी को कार्बोनेरी के गुप्त संगठन से निकाल दिया गया। यानी ज्युसेपे मेत्सिनी का जो पद था, यानी जो सदस्य का पद था, उस सदस्य के पद से उन्हें निकाल दिया गया। यानी जब मेत्सिनी 24 वर्ष के थे तब लिगुरिया में एक लड़ाई हुआ था, जिसके कारण उन्हें इस संगठन से निकाल दिया गया।
बाद में मेत्सिनी ने दो गुप्त संगठन बनाया और उनके दो गुप्त संगठन का नाम क्या था? मार्सेई में यंग इटली तथा बर्न में यंग यूरोप की स्थापना की। यानी बाद में मेत्सिनी ने दो गुप्त संगठन मार्सेई में यंग इटली तथा बर्न में यंग यूरोप की स्थापना की। यानी जब ज्युसेपे मेत्सिनी 24 वर्ष के थे तो लिगुरिया में क्या हुआ, लड़ाई हुआ और उस लड़ाई के चलते उन्हें कार्बोनेरी के गुप्त संगठन से निकाल दिया गया। फिर उन्होंने क्या किया, खुद दो गुप्त संगठन बनाए, पहला मार्सेई में यंग इटली और दूसरा बर्न में यंग यूरोप। इस संगठन में पोलैंड, फ्रांस, इटली और जर्मनी के ऐसे लोग थे जिनकी विचारधारा आपस में मिलती थी। और देखिए मेत्सिनी ने जो दो गुप्त संगठन बनाया था उसमें ऐसे लोग थे, ऐसे देश के लोग थे, और कौन-कौन से देश के लोग थे? पोलैंड, फ्रांस, इटली और जर्मनी। और ऐसे लोग थे जिनकी विचारधारा आपस में मिलती थी। यानी इस गुप्त संगठन में पोलैंड, फ्रांस, इटली और जर्मनी के ऐसे लोग थे जिनकी विचारधारा एक जैसा था, एक समान था। ठीक है, मेत्सिनी का मानना था कि इटली छोटे-छोटे राज्यों एवं प्रदेशों में नहीं रह सकता। यानी मेत्सिनी सोचते थे कि जो हमारा प्यारा सा देश इटली है ये छोटे-छोटे राज्यों एवं प्रदेशों में नहीं रह सकता है। वह चाहते थे कि हमारा इटली आज़ाद हो जाए और जो छोटे-छोटे राज्य एवं प्रदेश है वह मिलकर एक पूर्ण इटली का निर्माण करें। जैसे भी मेत्सिनी क्या चाहते थे कि जो हमारा प्यारा सा देश इटली है ये छोटे-छोटे राज्यों और प्रदेशों में न रहे, बल्कि सब क्या हो, एक सब क्या हो, एक जगह पर मिल जाए और एक पूर्ण इटली का निर्माण करें। ठीक है, यानी वह क्या चाहते थे कि हमारा इटली आज़ाद हो जाए और जो छोटे-छोटे राज्य एवं प्रदेश है वह मिलकर एक पूर्ण इटली का निर्माण करें। मेत्सिनी ने राजतंत्र का घोर विरोध किया। वह अपने देश में राष्ट्रपति एवं प्रधानमंत्री शासन व्यवस्था अपनाना चाहता था। यानी मेत्सिनी जो राजतंत्र है, जो राजा महाराजा सब जो कारभार संभालते थे, उससे क्या करते थे, उसके वह विरोधी थे। वह चाहते थे कि जो हमारा देश इटली है, इस देश में राष्ट्रपति एवं प्रधानमंत्री का शासन व्यवस्था लागू हो, यानी वह अपने देश को लोकतांत्रिक बनाना चाहते थे। ठीक है, फिर आगे क्या हुआ, इसीलिए मेटरनिख ने मेत्सिनी को हमारी समाज व्यवस्था का सबसे खतरनाक दुश्मन बताया। मेत्सिनी राजतंत्र का घोर विरोध करते थे और वो चाहते थे कि हमारे देश में राष्ट्रपति एवं प्रधानमंत्री शासन व्यवस्था लागू हो। इसीलिए मेटरनिख मेत्सिनी को क्या बोलते थे कि यह हमारे समाज व्यवस्था का सबसे खतरनाक दुश्मन है।
तो आज की इस वीडियो में हम लोगों ने ज्युसेपे मेत्सिनी के बारे में पढ़ा। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.